Punjab police ने मोहाली में दर्ज एक मामले में भाजपा की दिल्ली इकाई के प्रवक्ता Tajinder Pal Singh Bagga को राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में उनके आवास से गिरफ्तार किया। बग्गा पर दिल्ली के सीएम केजरीवाल के खिलाफ विवादित टिप्पणी करने का आरोप है। दिल्ली पुलिस ने बग्गा की गिरफ्तारी के बाद पंजाब पुलिस पर किडनैपिंग का केस दर्ज किया है। दिल्ली पुलिस का कहना है कि बग्गा की गिरफ्तारी में पंजाब पुलिस ने नियमों का पालन नहीं किया है। पंजाब पुलिस के दिल्ली में जाकर बग्गा को अरेस्ट करने के बाद इंटरस्टेट अरेस्ट को लेकर नई बहस छिड़ गई है। क्या एक राज्य के पुलिस द्वारा किसी दूसरे राज्य में जाकर किसी को अरेस्ट करना नियमों के दायरे में आता है? ऐसे में यह जानना बेहद ज़रूरी हो जाता है कि अगर किसी राज्य की पुलिस दूसरे राज्य में जाकर आरोपी को गिरफ्तार करती है तो उसके लिए किन किन नियमों का पालन करना जरूरी होता है। तो आइए हम आपको उन नियमों से रूबरू कराते हैं। सबसे पहले दूसरे राज्य की पुलिस को उस पुलिस स्टेशन से संपर्क करने की कोशिश करनी होती है जिसके अधिकार क्षेत्र में उसे अपनी जांच करनी होती है। इसके साथ ही पुलिस को शिकायत अथवा एफ I R की कॉपी और अन्य जरूरी दस्तावेज उस राज्य की मान्य भाषा में अनुवाद करके ले जाना होता है जहां वे आरोपी को पकड़ने के लिए जा रहे होते हैं। दूसरे राज्य में कार्रवाई के लिए पहुंची पुलिस को मदद के लिए संबंधित पुलिस स्टेशन को सभी महत्वपूर्ण जानकारी देनी होती है। दूसरे राज्य से गिरफ्तार करने आई पुलिस का यह कर्तव्य है कि वह राज्य से बाहर ले जाने से पहले गिरफ्तार व्यक्ति को अपने वकील से परामर्श करने का मौका दे। अपनी कार्रवाई को अंजाम देने के बाद लौटते वक्त दूसरे राज्य की पुलिस की यह जिम्मेदारी होती है कि वह संबंधित पुलिस स्टेशन का दौरा करे और डेली डायरी में सभी जरूरी जानकारी लिखे। इस जानकारी में जिस व्यक्ति को राज्य से बाहर ले जाया जा रहा है उसका नाम और पूरा पता, कोई सामान हो तो उसका ब्यौरा और पीड़ित का नाम भी शामिल होना चाहिए। अगर ज़रूरत हो तो दूसरे राज्य से आई पुलिस को चाहिए कि वह गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को नज़दीकी मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश करने के बाद ट्रांजिट रिमांड हासिल करने की कोशिश करे और फिर उसे राज्य के मामले के अधिकार क्षेत्र वाले मजिस्ट्रेट के सामने चौबीस घंटे के भीतर पेश करे जहां उसके खिलाफ केस दर्ज है। राज्य पुलिस के लिए यह बेहद अहम है कि वह गिरफ्तार व्यक्ति को चौबीस घंटे के भीतर न्यायिक मजिस्ट्रेट के सामने पेश करे, क्योंकि चौबीस घंटे की अवधि से ज़्यादा किसी भी व्यक्ति को पुलिस हिरासत में नहीं रखा जा सकता है।
चौबीस घंटे के समय की गणना में यात्रा के समय को छोड़ दिया जाता है। दूसरे राज्य की पुलिस द्वारा किसी और राज्य में जाकर आरोपी को गिरफ्तार करने संबंधी ये दिशा निर्देश दिल्ली उच्च न्यायालय ने दो हज़ार उन्नीस में दिल्ली पुलिस और उत्तर प्रदेश पुलिस को दिए थे, जहां पर्यावरण कार्यकर्ता दिशा रवि की गिरफ्तारी को लेकर विवाद खड़ा हुआ था।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन भी दबाएं ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें। हमसे जुड़े रहने के लिए अपने सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में देते रहें। हमें आपके सुझाव का इंतजार रहेगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।